तो ये देखिए फैनली हमारा कार्ड हमारे पास पहुच गया है और कुछ इस तरके से पैक होके आया है चली ही स्पैकेजिंग का उवर्वीव और क्या क्या चीज़े अंदर मिलती हां के देखेंगे सबसे पहले उवर्वीव करा देता हूँ यहाँ पर N का लोगो बड़ा सा जो कि टाटा नियो वाला है इधर मैंने यलो गलर का स्टीकर लगा है अपने एड्रेस वगेरा को हाइड करने के लिए उपर HDFC बैंक का और टाटा नियो कार्ट उसका लोगो दिये हुआ है इसके पीछे यहाँ पर वही सारे कुछ डिटेल अ करना चली उसको उपन करने की कोसिस करते हैं हाथ से जो कि मुझे ने लगता होने वाला है ले आता हूं कहची और कर देते हैं इसे कट ओके तो यह देखिए उपन होने के बाद यहाँ पे अंदर ठेर सारे यहाँ पे डॉकुमेंट पेपर वर्क्स मिलते हैं एक एक करके सब कुछ आपको दिखाऊंगा मेरे इसाब से यह कागज की बरबादी है वैसे भी कोई पढ़ता है नहीं तो सबसे पहले यहाँ पे कार इसके से आप क्या क्या तरीके है मैं आगे आपको दिखाऊंगा व मिलता है कर लेक्स का क्रेडिट कर सकते हैं कितनी transaction limit है सब कुल दी हुई है उसके बाद एक और paperwork मिलता है code of bank commitment to customers और यह almost last में मिलता है सबसे बड़ा लंबा चोड़ा card के term and condition का पूरा कुछ paperwork जिस पर जितने भी card के variant HDFC bank के साथ ही क्या क्या इनके charges है क्या क्या features है सब कुछ इस पर mention होता है तो इसको आप बिल्गुल से देख सकते हैं उके तो इन सारे paperwork को रखते हैं एक टरफ और आज आते हैं अभी main चीज पे जो कि हमारा यह welcome later जिस पर होगा हमारा card यह दिखिए यहां नीजे की तरफ card लगाया गया है आगे इसको निकालेंगे उससे पहले आपको दिखा दो यहां पर क्या क्या चीज़े mention है तो पर card का variant card number उसके बाद यहां पर case date को यह issue हुआ है उसके बाद यहां पर congratulation on your Tata new plus SDFC credit card you can get 7% as new coin on every spend on your Tata new app और एक new coin एक रुपए के बाराबर है जो कि अच्छी बात है इसके अलामा कुछ और main benefits 2% का new coin आपको Tata new के partner brand पे जब भी आप spend करते हो आपको मिलेगा अगर यह 5% होता तो और मज़ाती इसके लामा को additional 5% का cashback मिलेगा अगर आपके पास new pass का membership है और बाकी सारे spending पे आपको 1% का new coin मिलेगा airport launch exit भी मिलता है once a quarter welcome benefit की बात करें तो आपको यह तभी मिलेगा अगर आपने card को apply करते time आपसे कोई joining fees लगी है तो आपको तो यहां पे 499 का new coin मिलेगा मेरे किस में ऐसा नहीं था मुझे first year free account मिला था तो मुझे 499 बे यह coin नहीं मिला आ जाते हैं नीचे तो यह हमारा card पर card को यहां से निकालने से पहले पीछे भी देख लेते हैं यहां पे किस तरिके से आपको card को यहां पे activate वगरा करना है और बाकी other details दिये हुए नीचे य यह है finally actual हमारा credit card दिखने में काफी cool लग रहा है sky blue और deep blue color में उपर से matte finish है side से है white और strong लग रहा है card overall चलिए physical overview करा देता हूं उपर है Tata new card plus की branding उसके बगल में एक हमें chip मिलता है same type वाला जैसे कि smart card है test to pay वाला option is available ही है रूपे card का logo भी यहां पे है क्योंकि मैंने इसे मिलिया है साथ ही N वाला logo तो यहां पे ही है cool सा यहां पे मेरा नाम भी मेंसन है SDFC bank का logo रूपे की branding और यह रूपे platinum card है मैंने इसे रूपे इसलिए लिया जिससे कि इसको मैं UPI के जरिये भी योज कर सकूँ card के पीछे यहां पे हमें सारे कुछ detail मिलते हैं चाहे वो card number expiry date हो या पे CVV जिसको मैंने hide किया है और यहां पे black color की जिगा silver color की lining लगी है जो की magnetic होती है ATM पे काम करने के लिए cool लग रहा है उससे साथ यहां पे आजादी काम रित्म होसो का भी logo बना है वाकि कुछ और का देता हूं तो card के उपर जो एक sticker लगा हुआ होता है वहां पर ही mention होता किसे कैसे card को activate करना है तिस दिन के अंदर ही activate करना होता है वहना आपका card हो जाएगा बंद तो यहां पर QR code है उसको कर लेना है scan तो आपका टाटा card वाला यह app खुल जाएगा यहां पर आपको अपन अगेन एक OTP जाएगा आपके register number पर OTP को डाल देना है पर allow कर देना है कर देना है फिर से submit और यह देखिए अभी हमारा card जो है वो activate हो गया है किस तारीक को हुआ है क्या date time ही है सब को दिया हुआ है next चलते है टाटा new app में और वहां से भी आपको card वाले section में दिखा देता ह और यहां पर आभी देखिए मेरी limit जो है वो maximum 40K तक पहुच गई है pin generate करने के लिए आप यहां से click करके एक number पर call करके IVR पर भी pin generate कर सकते हो या फिर internet banking से भी कर सकते हो मैं आपको call से किस तरीके से करना है वो आपको दिखा देता हूँ तो यह है toll free number screen को post करके आप इसको द में यह मेरा पिछला card है business money back वाला और दूसरा card भी यहां पर सो हो गया है अभी हम card control में जाके इसकी limit वेगरा को सब कुछ सेट कर लेते हैं यह देखिए online spend यहां पर by default आफ रहेगा तो यहां पर maximum limit सेट करके मैं इसको कर देता हूँ enable साथी contact less payment को भी enable करके verify कर देता हूँ अगेर आपके register number पर OTP आएगा इसको डालके यहां पर allow कर सकते हैं submit कर देते हैं यह देखिए हमारा card control होगे modify और अभी यह सारा कुछ करने के बाद आपका card बिल्कुल ready है इससे transaction करने के लिए और आप enjoy कर सकते हैं हर spend पे टाटा new coin जो की काफी easily spend करने के कुछ दिन बाद ह हमारे account में add हो जाता है यह देखिए यहां पे मेरे पास अभी currently इतने new coin available है अप में आपको बता दूँ इस card को किस तर किसे apply करना है आप इस card को किस तर किसे पास आते हैं इससे related मैंने कई महीने पहले एक काफी detail में एक video बना है अपने channel पे उसको आप बिल्कुल जाके दे कोई भी कुछ चान है कुछ भी पूचान जीचे comment section free है बिल्कुल पूछो मैं reply करूंगा इसके साथ instagram पर follow करना चाहते हैं तो instagram की idea यहां पर सोरी है जाके follow कर लेना message का number reply करूंगा तो बस चलता हूँ फेर मिलूगा किसी दिन किसी और वीडियो में तब तक के लिए आपको